अगर आपको घूमने का शौक है वो भी लंदन जैसे खुबसूरत शहर में है तो आप जब भी ट्रिप बनाएंगे तो फ्लाइट से ही जाने का ट्रिप बनाएंगे लेकिन अगर हम कहें कि इस बार हवाई सफ़र से नहीं सड़क के सफ़र से नाप गीजे दिल्ली टू लंदन की दूरी तो शायद आपको यकीन नहीं होगा क्योंकि दिल्ली से लंदन बस से भला कौन जाता है लेकिन ये हकीकत अगर आप चाहे तो राजधानी दिल्ली से बस के जरीए लंदन पहुँच सकते हैं करीब 20,000 किलोमिटर की ये दूरी तैक करने के लिए आपको 70 दिन लगेंगे इस दौरान आप 18 अन्य देशों से होकर गुजरेंगे ये देश हैं इंडिया, म्यानमार, थायले, लाउस, चीन, किर्गिस्तान, उस्वेकिस्तान, कजाकिस्तान, रूस, लात्विया, लिथवानिया, पोलन, चेक गड़राज, जर्मनी, निदलेंड, बेल्जियम, फ्रांस और युनाइटिड किंग्टिम बस टू लंदन के इस रोमांचक सफर में आपको हर सुविधा दी जाएगे खास तरीके से बनी इस बस में 20 सवारियों के बैठने का इंतजाम होगा और सभी सीटे बिजनिस क्लास की होगे बस में 20 सवारी के अलावा 4 और लोग होगे जिसमें एक ड्राइवर, एक असस्टिन ड्राइवर, ओर्गिनाइजर की तरफ से एक केर्टेकर और एक गाइड भी टैनात रहेंगे डिल्ली से बाइर रोड लंदन के सफर पर निकलने से पहले एक बार इस जर्नी के दौरान आने वाले खर्च के बारे में जान लीजे जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास चार ओप्षिन्स होगे दक्षण पूर्वेश्या में 11 राते 12 देर, चीन में 15 राते 16 दिन गुजार सकते हैं मध्य एशिया में 21 राते 22 देर, येरोप में 15 राते 16 दिन गुजारी हैं इनमें से अगर कोई आप्षिन चुनते हैं तो प्रतिव्यक्ती 3.5 लाग से करीब 5 लाग तक का खर्चा आएगा आप चाहे तो EMI का आप्षिन भी चुन सकते हैं वही बात वीजा की करें तो ये सफर करने के लिए आपको 10 वीजा की ज़रूरत पड़ेगा इसकी टेंशन भी लेने की ज़रूरत नहीं क्योंकि इंतिजाम खुद ट्रावलर कमपनी कर देगी अब सवाल ये है कि रोट ट्रिप टू लंदन कौन कराएगा तो बतादें आपको ये सफर तैग कराएगी Adventure Overland Traveller Company जिसके पाउंडर तुशार अगरवाल खुद कार से एक बार नहीं कई बार लंदन जा चुक है तुशार अगरवाल ने बताया मैंने और मेरे साथी संजय मदान 2017-2018 और 2019 में कार से दिल्ली से लंदन गय दी वहीं हमारे साथ कोचने साथी भी थे हम हर साल इस तरह की एक ट्रिप और्गनाईज करते हैं हमसे कई लोगों ने इस प्लैन में शामिल होने की इच्छा जाहर की थी जिसके बाद हमने ये बस का प्लैन बनाए इस ट्रिप को 15 अगस्त को लांच किया गया हम उमीद करते हैं कि हमारे ये सफर माई 2021 को शुरू तुशार अगरवाल ने बताया कि 70 दिनों के इस सफर में हम हर तरह की सुविधा लोगों को देंगे जिस होटेल में रुकने की विवस्था की जाएगी वो 4 सतारा या फिर 5 सतारा होटेल होगा यात्री अगर अन्य देशों में इंडियन खाने का लुथ उठाना चाहेंगे तो उनके अनुसार उन्हें खाना दिया जाएगा चाहे वो किसी भी देश में दुनिया की सबसे लंबी बस यात्रा करने के लिए अगर आप तयार हैं तो इसके लिए आपको पहले रेजिस्ट्रेशन कराना होगा यह रेजिस्ट्रेशन आप www.bus to london.in पर करा सकते हैं रेजिस्ट्रेशन कराने के बाद निकल जाएए ड्रीन सिटी लंदन के सफ़र पर क्योंकि मशूर शायर ख्वाजो मीवदर्द ने कहा है सेर कर दुनिया की गाफिर जिन्दगानी फिर कहा जिन्दगानी गर कुछ रहे तो यह जवानी फिर कहा पर जिन्दगानी फिर कहा है